जय हिंद, स्वागत है Bhagat Singh GK class में। हम लोग मुगल काल देख रहे थे। मुगल काल में आज देखेंगे औरंगजेब, जो मुगल काल के अंतिम सबसे पावरफुल बादशाह थे। ठीक है, औरंगजेब की जन्म की बात करें तो 1618 ईस्वी में उज्जैन में हुआ था। इसकी माता की बात करें तो मुमताज़ महल और जुमा बानो बेगम थे। मुमताज़ महल क्योंकि इसके मरने के बाद शाहजहाँ ने मुमताज़ यानी कि ताजमहल का निर्माण करवाया था और इसे प्यार से मुमताज़ महल कहा जाता था। इसके पिता का बात करें यानी कि औरंगजेब के पिता का, तो इसका नाम था शाहजहाँ। ठीक है, राज्य अभिषेक का बात करें तो मुगल काल में पहला ऐसा बादशाह है जिसके दो बार राज्याभिषेक हुए थे, जुलाई 58 में, जून 59 में। पहले बार जो युद्ध होता है धर्मट का युद्ध, तो फिर वहाँ पे दारा शिकोह हार जाते हैं, लेकिन जिंदा छोड़ दिए जाते हैं जो औरंगजेब के द्वारा, और वो राज्याभिषेक कर लेते हैं। कुछ दिन के बाद फिर से वो हमला करते हैं। अंतिम युद्ध जो होता है देवराई का युद्ध होता है, और यहाँ पे औरंगजेब द्वारा दारा शिकोह का हत्या कर दिया जाता है मुस्लिम विरोधी बताकर। ठीक है, तो फिर जून 59 में राज्याभिषेक करते हैं। अगर औरंगजेब के गुरु की बात किया जाए तो मीर मोहम्मद हकीम थे। ठीक, औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान थे, हिंदू विरोधी थे। ठीक है, उन्होंने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मंदिर तोड़ने का आदेश दे दिया। गुजरात के सोमनाथ मंदिर को इसी समय तोड़ा गया था सोलह सौ पैंसठ में। ठीक है, और है उत्तर प्रदेश के मंदिर है, वहाँ भी तोड़ तोड़फोड़ हुआ था सारा, यानी बहुत मंदिर तोड़ा गया था। संगीत नृत्य पर पाबंदी लगा दिए थे। दरबार में जो संगीत और नृत्य होते थे उस पर पाबंदी लगा दिए थे। कुरान के अनुसार ये शासन चलाते थे। जिस तरह कुरान पे है कि राजा शराब नहीं पिएगा तो ये भी नहीं पीते थे। नवरोज जो अकबर द्वारा स्टार्ट किया गया था, झरोखा दर्शन। झरोखा दर्शन होता था कि सप्ताह में एक दिन राजा यानी कि बादशाह दरबार में आते थे, यानी खिड़की टाइप का रहता था, वहाँ आके जनता का फरियाद सुनते थे। तो ये सब में रोक लगा दिया। तुलादान, तुलादान क्या था, ये अकबर द्वारा स्टार्ट किया गया था। तुलादान होता था क्या है, जिस दिन राजा का जन्मदिन के दिन राजा को एक तराजू पर रखा जाता था और एक तराजू पे सोना चांदी से बराबर किया जाता था। ठीक है, बराबर करने के बाद ये सोना चांदी गरीबों में बांट दिया जाता था। तो ये तुलादान पर भी प्रतिबंध लगा दिया। तिलक कराना यानी कि जो अकबर के दरबार में, मुगल दरबार में जो राजपूत शासक थे वो युद्ध जाने से पहले तिलक, चावल तिलक लगाया करते थे, इस पर भी प्रतिबंध लगा दिया औरंगजेब ने।
होली, दिवाली, मुहर्रम, ये सब में प्रतिबंध लगा दिया, क्योंकि ये बहुत ही कट्टर टाइप के थे और ये नहीं चाहते थे कि आदमी इकट्ठा हो। आदमी अगर इकट्ठा होगा तो इसके बारे में बात करेगा और विद्रोह हो सकता था। तो इसीलिए जिस तरह का आदमी जो इकट्ठा हो तो उस तरह का सारा चीज़ में प्रतिबंध लगा दिए थे। जजिया कर को पुनः सोलह सौ सेवेंटी नाइन में स्टार्ट कर दिया गया, जिसमें जो अकबर द्वारा रोक लगाया गया था, लेकिन जजिया कर को पुनः स्टार्ट कर दिया। दारुल इस्लाम बनाने का प्रयास किया था। दारुल इस्लाम का मतलब होता है इस्लामिक राज्य, ठीक है। प्रयास किया था औरंगजेब ने कि भारत को एक मुसलमान राज्य बनाया जा सके। नैतिक स्तर से बहुत ऊंचा था, क्योंकि ये कुरान को फॉलो करते थे। जैसे कुरान में कहा जाता है कि मुसलमान को दारू नहीं पीना चाहिए, स्त्रियों के साथ गलत आचरण नहीं करना चाहिए, सारे बात को ये फॉलो करते थे। औरंगजेब एक ही शादी किए थे, ठीक है, जिसके कारण इसे जिंदा पीर भी कहा गया था। ये पूछा जाता है कौन से मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है, तो औरंगजेब। बहुत बार बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। हिंदू मनसबदार की संख्या मुगल काल में सबसे ज़्यादा थे तो वो अकबर के दरबार में थे, यानी कि एक बटा तीन, तैंतीस परसेंट हिंदू मनसबदार थे, यानी कि सेना थे, ठीक है। अकबर के विद्रोह में यानी कि औरंगजेब विद्रोह हुआ बहुत सारा। पहला विद्रोह तो हुआ जाट, ठीक है, ये हुआ था सोलह सौ पैंसठ में, ठीक है, सोलह सौ पैंसठ, सोलह सौ पैंसठ में हुआ था। इसके गोकुल नाम के एक थे, यानी कि जाट, उसने विद्रोह किया, उसको हराया, ठीक है। उसके बाद उसी का था राजा राम। राजा राम ने सोलह सौ पचासी में क्या किया, आगरा सिकंदरा में जो अकबर का जो समाधि स्थल था, समाधि यानी मकबरा था, उसे लूट लिया गया और अकबर का जो हड्डी उड्डी बचा हुआ था उसे जला दिया गया। यानी कि जो ये औरंगजेब जो थे मुस्लिम का धर्म का जितना प्रचार कर रहे थे वो इसका विरोधी थे, और अकबर के हड्डी को क्या कहते हैं हिंदू परंपरा के तहत उसे जला के दिया गया था अठारह सौ पचासी में। यह बाद औरंगजेब को पता चला तो इसकी हत्या करवा दी गई। फिर जाट का विद्रोह इसी का था, चुरान, चुरान, चुरासन ने संभाला जाट को और विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों पर जाट का जो है विद्रोह चलते रहा। उसके बाद सिख विद्रोह। सिख विद्रोह क्यों हुआ था? औरंगजेब मुस्लिम शासक, मुस्लिम राज्य यानी भारत को बनाना चाहता था, तो इसे लगता था कि अगर सिख के गुरु को ही अगर बोला जाए कि अगर ये मुस्लिम धर्म अपना ले, लेगा तो जितने भी सिख है सब मुस्लिम धर्म अपना लेंगे। लेकिन ये सिख के नौवें गुरु थे, नौवा गुरु तेग बहादुर, तेग बहादुर को दिल्ली बुलवाया और इसे इस्लाम कबूल करवाने का प्रयास किया। नहीं करने के कारण इसका सर धड़ से अलग कर दिया गया। इसी समय जो सिख के दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, उसने खालसा पंथ की स्थापना की, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पे भी यानी कि विद्रोह होते रहा सिखों के द्वारा, ठीक है। फिर राजपूत विद्रोह हुआ। राजपूत विद्रोह खासकर मेवाड़ और मेवाड़ में हुआ था, ठीक है। यहाँ भी विद्रोह हुआ। खुद इसके बेटा अकबर भी विद्रोह कर दिए थे। अकबर औरंगजेब के एकमात्र पुत्र थे, इन्होंने भी विद्रोह कर दिया था। इन्होंने राजपूत से सहयोग लिया कि राजपूत ने इसे बताया कि अगर आप अकबर का अत्याचार यानी कि औरंगजेब का अत्याचार बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, तो बोला अगर आप उसके खिलाफ लड़ेंगे तो राजपूत जो राजा थे बोले हम सपोर्ट करेंगे और फिर अगला राजा आप ही को बनाएंगे। फिर ये विद्रोह कर देते हैं, विद्रोह कर देते हैं तो अकबर होशियार यानी कि औरंगजेब होशियार रहते हैं और इसने एक पत्र बेच के राजपूतों को भेज दिया जाता है, ठीक किया कि तुम लोग ने अकबर का साथ दिया, मैं एक एक कर कर सारे राजपूत राजाओं का वध कर दूंगा। राजपूत राजा सोचते हैं हो सकता है बाप बेटा का चाल हो कि आके ही हमसे मिला और एक एक करके सबसे युद्ध मारवा दिया जाएगा। और इसी बीच जो है राजपूत राजा अकबर का सहयोग करना बंद कर देता है और औरंगजेब की सेना अकबर पर चढ़ाई कर देता है। अकबर जो है गुजरात से भागते हैं मराठ, मराठा की ओर, ठीक है। वहाँ पे उस समय राजा थे यानी कि जो क्या कहते हैं मराठा शासक थे शिवाजी, शिवाजी संरक्षण देते हैं, ठीक है। सोलह सौ पैंसठ में, सोलह सौ पैंसठ में शिवाजी और जयसिंह के बीच, जयसिंह के बीच पुरंदर की संधि होती है, बहुत फेमस है, पूछा जाता है, और जिसमें से 36 किला जीत लेता है शिवाजी, जिसमें से तेईस किला फिर बाद में रिटर्निंग कर देता है। और यहाँ पे इस, इसको सहयोग के लिए भी भड़काता है, ठीक। यहाँ से फिर वो आगे निकल जाते हैं फारस, देखता है कि यहाँ पे भी हमला हो रहा है, संगठन हो गया, अब संधि हो गया, तो मराठा भी अब अकबर का साथ नहीं दे पाएगा, तो ये फारस भाग जाते हैं। कौन? अकबर, ठीक है। और दक्षिण भारत में विजय देखेंगे, बीजापुर को जीता छियासी में, गोलकुंडा को सतासी में, ठीक है। और ये यानी कि अंतिम यानी कि सोलह सौ बेरासी के बाद ये उत्तर भारत नहीं गए। कौन? औरंगजेब दक्षिण भारत में ही रह गए। दक्षिण भारत में ही 1707 में इसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। ये ज़्यादा कुछ तो किए नहीं, बीबी का मकबरा बनाया था ये औरंगाबाद में जो महाराष्ट्र में है 1678 में। इसे नकली ताजमहल भी कहा जाता है क्योंकि ये ताजमहल के ही डिजाइन का है, ठीक है। और दिल्ली के लाल किला में, लाल किला के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था, ठीक है।
तो, तो ये थे औरंगजेब। इससे दो चार क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि जिंदा पीर किसे कहा जाता है, औरंगजेब। दो बार राज्याभिषेक किसने कराया, औरंगजेब। ठीक है, हिंदू मंदिर का तोड़ने का किसने किया, तो औरंगजेब। तो ये सारा क्वेश्चन है जो बार बार पूछ पूछा जाता है। पुरंदर की संधि किसके किसके बीच हुई, जय सिंह और शिवाजी के बीच हुआ। ठीक है, तो ये चीज़ सब पूछा जाता है। बीबी का मकबरा किसने बनाया, तो औरंगजेब ने बनवाया। ठीक है, तो इस तरह हम देखें। और इसके बाद कोई भी मुगल बादशाह इतना मजबूत नहीं हुआ जितना औरंगजेब। औरंगजेब के शासनकाल की बात करें तो लगभग उनचास साल, अकबर भी उनचास साल के थे, दोनों बराबर ही शासनकाल में थे। लेकिन इसके बाद अब कोई भी ऐसा मुगल काल नहीं होगा जो चला पाएगा। लेकिन मुगल काल की सेना तो यहाँ से भी चला, ठीक है, 1707 से भी आगे चला, 1707 से अठारह सौ सत्तावन तक चलता है। ठीक है, इसके बीच देख लेंगे सिर्फ नाम कौन कौन मुगल काल थे जो फेमस हो गए। जैसे सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति में मुगल मुगल बादशाह कौन थे, सत्रह सौ चौंसठ में जो बक्सर का युद्ध हुआ था वहाँ कौन थे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मुगल कौन थे। जो जो इम्पोर्टेंट है अगले वीडियो में उसके बारे में देख लेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।